हेलो फ्रेंद्स आज हमसे यह वल्जीब बनांगे यह डिजाइन मैंने कैसे बनाया है तो आज की वीडियो में हम बताएंगे तो यह हमारा शुरू में हमँने पहले 6 राइउ में पेरी 6 राइउ में ते नोय से बनेगा डिज़न को से बनाना स्टार्ट करते है हमने यह साथ के मल्टी में फंदे लिए अधहली है और दो पंदे एकस्टर लिए तो पहले कैसे बनाएंगे पहले स्टीज का ले लेंगे एक फंदा फिर तीन फंदे हम सीधे बनाएंगे एक दो और यह थीन धाग अपके तरफ एक फंद dzi condot उल्टा धागा दूस तरफ तीन फंद सीधे एक जो दो और यह थीन तो सात'S हंदों का यह पेटरन हैund दो तीन चार पांच छह साथ शट शाट इनी साथ को दुबारा यहां पर भूनेंगे तो यहां पर तीन से बने तैसे हाँ भी तीन से शीद्विटे से ओं गेट भी छताव न शांद चांड शांद शीद्व और यह तीन द दंधर फिर एक औंदा उल्टा दागा दूर चाप स्धीन बाइब है अज पर उड़ी साइड पर हम दूसरी रोब पर आगिए है जो फंदे वने उने सीधह बुने गे और जो सीधे बने उनके आपशे बसे बने याफ कंदो सेखेगिं एक दो और ये तीन तीन फंदे उल्टे बुनें एक फंदम सीधा बुनेंगे सीधा आप देख रहे हैं सीधा दिख रहा है कि दागा अपने तरफ तीन फंदे उल्टे कि दागा दूस तरफ फिर उसके बाद दूसके दोबारा से तीन फंदे उल्टे बुनेंगे क्योंकि बीच में आमने यह याँ पर यह यहाँ और यह पर सीधा बुनेंगे यह फंदा सिधा है यह सिधी शायड में उल्टा भुणदा था यहां पर शिता भून लेंगे फिर 3पंदे उल्टे भून लेंगे और लास्ट का भी एस्टिच उल्टा और अब दुबारा वैसे ही बनाएंगे जैसे पहली सलाइब रही थी तीन फंदे उल्टे एक फंदा उल्टा तो तीन फंदे सीधे और एक उल्टा फिर दागा दूस तरह तीन फंदे सीधे इस डिजाइन का पैटन पूरा हो गया अब यह पैटन शुरू होगा फिर तीन फंदे सीधे एक दो और यह तीन डग अपनी तरफ एक फंदा उल्टा तो चोथी सलाई बना कर फिर मैं आपको आगे बताती हूँ और ही और चार सलाई हैं हमारी पूरी हो गई हैं चार सलाई हमारी एक जाशी हमारी एक जाशी बनेंगी पहले और दूसरी ऑग चार बना दी हम नहीं कि तो यह बीच मीं इ thumbs up यह ब59 वे पहला प्रिपन negativity में आगा we तो पहले 건 realities के बुलिए दो सिधे फंदे बुल लिए एक फंदा सिधे छोड़ देंगे अब ये उल्टा फंदा है इसके चार छोड़ के हमें एक, दो, तीन ये चार, चार ओल छोड़ के ये पिछ चार होल छोड़ के पिछय सिधे दिख रहे है दगा दुसरे फिर एक फंदा सीधा बुन लेंगे फिर वापीस से इसी होल पर जो हमने एक फंदा बनाया था यह वाला इसी होल पर दुबारा से ऐसे एक फंदा और बना लेंगे पिर दोफन्दे सी दे बुननेगे हैए दोफन्दे बुनने पर दूसरा पैटरन शुरू हो गया है तो एक पंदे सीदे छोड़ देंगे टो उलटे के दो तीन चार होल जोड़ के चोती होल में हम अगर आप वो यहां से ना समझाए उल्टे का हमने चार होल में छोड़ कर छोती होल पर हमने यह भंदा बनाना है तो आप उल्टी साइड पर यह देख लेए सिधा फंदा है लिए तो इसे एक फंदा बना लेंगे फिर एक सिधा हुझ दागा पर तरफ फिर उल्टा फंदा भूल लेंगे तो इसी वापिस में उसिसे में एखम और बना लेंगे को कि दोफंदें सीधे बोल्लेंगे एक और एक और दो लास्ट के एस स्टीच उतन विट हई अब हम आगे हैं चल्ट티 ते उन्सलाई पियां मैं आपको बतातींütfen अब हम छटे चलाई पर पर आगें है पहला फंदा ऑस्ट का बोलेंगे है फिर उसके बाद उल्टा फंदा बूलेंगे थिनी फंद यहां पर उल्टा आएंगे यह फंद लिया अब यह दूसारा उल्टा फंदा है और एक जो हमने फंदा बनाया था इन दुनों को एस से पर बैक लूप से ऐसे उल्टा बनाना है हमने बैक लूप से उल्टा बनाना है ऐसे करके ऐसे बन जाएगा फिर उसके बाद एक फंदा उल्टा बना देंगे फिर जो ये फंदा हम सीधा बना रहे हैं उसे सीधा बन लेंगे फिर अपने तरफ करेंगे एक फंदा उल्टा बन ले कैसे कर देंगे फिर उसके पाद उल्टा फंदा भून लेंगे फिर दुबारा से हमारा दुसरा पैटर स्डूरी हो कि इक फंदा उल्टा उल्टा वोनेंगे yes the Ifんだ Otam और एक यह दोनो कि इन दोनों को बैक लूप से कि दुनों को फिर एक फंदा उल्टा बोल लेंगे फिर दगा दूसर तरफ कर लेंगे फिर एक फंदा सीधा बोल लेंगे फिर दगा अपने तरफ करेंगे एक उल्टा बोल लेंगे फिर उसके बाद एक उठाया हो फंदा और एक फंदा उल्टा इन दोनों को एक बार हमें ब ऐसे बन जाएगा तो यह डिजैन हमारा ऐसे बन जाएगा अब हमें क्या करना है हमने पहले एक रो से लेकर चारो तक बनाई थी अब हमने क्या करना है जो हमने तीसरी और चारो बनाई थी उसी को बनाना है और पांच मीर छेडी रो को कि दो चारो ही बनेगी अब जो पहली द तीन पंद दागा पुन तरफ एक पंदा उल्टा फिर ती संदे सीधे एक दो तीन पंदे तरफ फिर उसके बाद फिर तीन पंदे फिर सीधे मनाएंगे दूसरी जो डिजान का पैटरन में वह शुरू हो गया है फिर एक फंदा उल्टा तागा दूस तरफ फिर तीन फंदे सीधे लास्ट कर भी जीदा ऐसे तो हमें पर नहीं बनानी है पहले एक बर बना ली है अब हमने तीसरी जोती पांच में चटी रो है उन्हीं चार रो को हमने बनाना है पहली दूसरी रो को नहीं बनाना है अगर आपको यह डिजाइन अच्छा लगे तो लाइक शेर कमेंट जुरू कर दें थेंक यू